जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा अपने बयानों से चर्चा में हैं। लगातार उनके बयान से सीएम नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू भी आहत है। इन सब के बीच बिहार के भोजपुर जिले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। बता दें कि उपेंद्र कुशवाहा के काफिले पर हमला हो गया है। यह घटना भोजपुर जिले के जगदीशपुर में हुई। उपेंद्र कुशवाहा जब नयका टोला मोड़ के पास से गुजर रहे थे, तभी उनके काफिले पर पत्थर चलाए गए। वहीं आपको बता दें, उपेंद्र कुशवाहा ने सोमवार की शाम खुद ट्वीट कर इसकी जानकारी भी दी। उन्होंने अपनी बात कहते हुए सीएम नीतीश कुमार और bihar police को टैग भी किया है। उपेंद्र कुशवाहा ने ट्वीट कर लिखा, अभी भोजपुर जिला के जगदीशपुर में नायका टोल मोड़ के पास से गुजर रहे काफिले में शामिल मेरी गाड़ी पर कुछ असामाजिक तत्वों ने अचानक हमला कर दिया, पत्थर फेंका। सुरक्षाकर्मियों के दौड़ाने पर सभी भाग निकले। बताया जाता है कि आरा के जगदीशपुर के पास कुशवाहा का जमकर विरोध किया गया। इस दौरान विरोध करने वाले प्रदर्शनकारियों और समर्थकों के बीच बवाल मच गया। इसके बाद समर्थकों ने विरोध करने वालों पर लाठी डंडों से पीट दिया। हमले में दो लोगों के सर में चोट आई। उपेंद्र कुशवाहा बक्सर से भोजपुर जिले में एक निजी कार्यक्रम को लेकर आए थे। बता दें, यह घटना जगदीशपुर के नयका टोला मोड़ के पास की है। कुशवाहा लौट रहे थे, कुछ लोग उनका स्वागत करने के लिए खड़े थे, तभी कुछ लोग विरोध करने भी पहुंच गए। उपेंद्र कुशवाहा की गाड़ी के समीप काला झंडा दिखा दिया गया। इसके बाद कुशवाहा समाज के कार्यकर्ताओं ने विरोध करने वालों को जमकर पीटा। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।